स्वागत है आप सभी का tech study ITI YouTube channel पर। एस डी एस सी सार, ठीक है, सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र सार, जो कि इसरो की ही एक ऑर्गेनाइजेशन या यूनिट आप कह सकते हैं। यहाँ पे ITI pass out candidate, diploma pass out और बीटेक यानी ग्रेजुएट पास आउट कैंडिडेट्स के लिए अप्रेंटिसशिप आई थी, जिसके की फॉर्म ऑफलाइन फिलअप करने थे। इस पे अपडेट हमने ऑलरेडी आपको दे दी थी। आज यहाँ पे हम लोग बात करेंगे इसका आप फॉर्म कैसे फिल कर सकते हैं एंड उसके साथ क्या-क्या डॉक्यूमेंट अटैच करना है और आपको उसे किस डेट तक कैसे भेजना है। तो यहाँ पे कैरियर सेक्शन में आप उसका नोटिफिकेशन भी डाउनलोड कर सकते हैं। बाकी जो नोटिफिकेशन था उसे हमने अपने Telegram channel tech study ITI पे भी डाल दिया है, आप चाहें तो वहाँ से भी उसे जाके डाउनलोड कर सकते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं ये है वैकेंसी, अक्टूबर 12 2022 को ये जारी की गई वैकेंसी है 2022-23 के लिए। एंड इसमें स्टाइपेंड जो है ग्रेजुएट अप्रेंटिसशिप के लिए नौ हज़ार रुपये है वन ईयर ड्यूरेशन का, Diploma के लिए आठ हज़ार पर मंथ है और आईटीआई के यहाँ पे fitter, chemical, motor mechanic, electronic mechanic और आरएसी ट्रेड अप्लाई कर सकते हैं, आठ हज़ार पचास रुपये स्टाइपेंड है। इसके अलावा अगर आप टेन प्लस टू हैं तो आप नर्सिंग, मल्टीपर्पज़ हेल्थ वर्कर में, medical lab technician and construction technology में अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पे आपको सात हज़ार रुपये स्टाइपेंड मिलेगा। अप्लाई कैसे करना है फॉर्म, इसके बारे में यहाँ बात करें तो ये है एप्लीकेशन फॉर्म, ये आप यहाँ से डाउनलोड कर लीजिए नोटिफिकेशन एंड इसी में आपको एप्लीकेशन फॉर्म मिल जाएगा। इसी को फिल करने की यहाँ पे बात करेंगे, ठीक है। यहाँ पे बाकी डिटेल आपने देख लिया होगा नोटिफिकेशन में, कौन-कौन अप्लाई कर सकता है, कब कब के पास आउट कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं, उसके बारे में कंप्लीट चीज़ें हमने आपको एक्सप्लेन कर दी थी ऑलरेडी। अब इसमें जब आप अप्लाई करने जाएंगे अप्रेंटिसशिप तो सबसे पहले आपको देखना आप किसके लिए अप्लाई कर रहे हैं, उस पर आपको एक टिक कर देना है जस्ट, ठीक है। आप चाहें तो ऐसा ही एक टिक कर सकते हैं, जैसे मान लीजिए आप ट्रेड आईटीआई में फिटर के लिए अप्लाई कर रहे हैं, ठीक है। इसके नीचे आपको आना, अब यहाँ पे क्वालिफिकेशन में आपको क्या करना है, अपनी जो ब्रांच है उसे फिल करना है। मान लीजिए जैसे आप फिटर हैं तो यहाँ पे फिटर लिखना है, ठीक है। वो लिखने के बाद, या जैसे मान लीजिए आपका केमिकल है, मोटर मैकेनिक है, इलेक्ट्रॉनिक मैकेनिक है, आरएसी है, जो है उस चीज़ को आपको यहाँ पे लिख देना है। देखिए लिखा ना, strike, strike out unapplicable and fill the branch, ठीक है, as per the requirement given above, जो एबव दी गई है उसी अकॉर्डिंग आपको यहाँ पे लिख देना है। इसके बाद आपको यहाँ क्या लिखना है, नेम इन ब्लॉक लेटर्स, ठीक है। इसको ब्लॉक लेटर में आपको नेम लिखना है यहाँ पे। अब ब्लॉक लेटर मतलब क्या होता है, कैपिटल लेटर में, ठीक है। कैपिटल लेटर में अपना आपको क्या लिखना है, नाम लिखना है, जो आपका नाम हो उसे आप कैपिटल लेटर में पूरा नाम टेंथ की मार्कशीट के अकॉर्डिंग लिख देंगे। डेट ऑफ बर्थ लिख देंगे एंड एज, तो डेट ऑफ बर्थ लिख देंगे आप यहाँ पे, और एज जो है आपकी कितनी हुई उसको लिख देंगे, कब कैलकुलेट करके। तो यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है इकतीस अक्टूबर 2022 तक आपकी कितनी डेट है वो आपको यहाँ पे कैलकुलेट करके लिखनी है।
मैरिटल स्टेटस क्या है, सिंगल है या मैरिड है, उस पर आप टिक करेंगे। नेशनलिटी आपकी इंडियन है, उसको आप लिखेंगे। इसके बाद एड्रेस यहाँ पे पूछा गया, एड्रेस में आप अपना एड्रेस प्रॉपर लिखेंगे। अगर आप शहर में तो उसका एड्रेस, गांव में है तो विलेज आपका क्या है, पोस्ट आपका क्या है, देन डिस्ट्रिक्ट क्या है आपका, और पिन कोड आप लोग ज़रूर डालिएगा, ठीक है। बिना पिन कोड के कोई एड्रेस कंप्लीट कभी नहीं रहेगा। ईमेल आईडी में स्मॉल लेटर में अपनी ईमेल आईडी आप लोग यहाँ पे लिख दीजिएगा, जो भी आपकी ईमेल आईडी हो साफ साफ अक्षरों में लिखिएगा उसको, एंड डोमेन भी आगे लिख दीजिएगा एट द रेट जो भी आपका है Gmail dot com. Mobile number यहाँ पे बिना जीरो बिना प्लस नाइन वन के आप मोबाइल नंबर अपना लिखिएगा। फ़ोन नंबर एक और है, आप एडिशनल कोई नंबर हो तो उसको यहाँ पे दे सकते हैं। इसके बाद आपकी कैटेगरी क्या है उस पर आपको स्ट्राइक आउट करना है, ठीक है। जो भी अनअप्लीकेबल उसे क्या लिखा है कट कर देना, जो भी आपका उस पर टिक कर दीजिए आप, या तो या तो इनको कट कर दीजिए, बाकी छोड़ दीजिए, ठीक है। Whether applicant is an ex serviceman, अगर यस है तो यस, अदरवाइज नो, ठीक है। Whether applicant is physically handicap, type of disability, तो यस अगर है तो आप टाइप ऑफ डिसेबिलिटी लिखना होगा, अगर नो है तो नो पे टिक कर दीजिएगा आप, ठीक है। अब नीचे एजुकेशनल क्वालिफिकेशन है, एग्जाम पास, तो यहाँ सबसे पहले आप टेंथ का भरेंगे, यूपी बोर्ड, सीबीएसई बोर्ड जो भी आपका हो। ईयर ऑफ पासिंग यहाँ पे कब पास हुए, कितना परसेंटेज आपका आया, मेन सब्जेक्ट क्या था, ठीक है, पीसीएम है, साइंस है, जो भी आप चाहें इस तरह लिख सकते हैं, साइंस एक्सट्रीम रही हो तो। देन एग्जाम पास में यहाँ आईटीआई लिखेंगे, ठीक है, यहाँ लिख देंगे एनसीवीटी, एनसीवीटी से हैं तो, ठीक है। ईयर ऑफ पासिंग जो रहेगा वो लिखेंगे आप, परसेंटेज कितना बना आपका लिखेंगे, डेसिमल के दो दो डिजिट तक। मेन सब्जेक्ट अब आपका वही जो ट्रेड है वही आपका हो जाएगा, फिटर है तो फिटर, इलेक्ट्रीशियन है तो इलेक्ट्रीशियन, इलेक्ट्रॉनिक मैकेनिक है तो इलेक्ट्रॉनिक मैकेनिक। सेम Diploma या बीटेक वाले यहाँ पे अपना सब्जेक्ट फिल कर देंगे, अपना ट्रेड फिल कर देंगे। Are you under going या अंडर गॉन अप्रेंटिसशिप ट्रेनिंग, तो इसे आप नो करिएगा। अगर आप यस करते हैं तो आप अप्रेंटिसशिप के एलिजिबल नहीं हैं, क्योंकि लाइफ टाइम में आप एक ही बार अप्रेंटिसशिप कर सकते हैं। कुछ अगर आपके पास एक्सपीरियंस है तो वो देना है, बिल्कुल मत दीजिएगा इसे भी। फिर आप अगर एक साल से ज़्यादा का किसी का एक्सपीरियंस है तो फिर आप अप्रेंटिसशिप के एलिजिबल नहीं हैं। नीचे पूछा जा रहा है have you ever been convicted by a court of law for any offences or misconduct, तो इसे आप नो कर दीजिएगा, ठीक है, ऐसा कुछ अगर नहीं है आपके साथ तो। If selected how soon can you join, अब यहाँ पूछ रहा है अगर आप अप्रेंटिसशिप में सेलेक्ट होते हैं तो कितनी जल्दी आप ज्वाइन कर सकते हैं, तो वन मंथ टू मंथ जो आप टाइम लिमिट एक देना चाहें वो आप यहाँ पे लिख दीजिएगा। अब है reference other than your relative, अपने रिलेटिव के अलावा आपको यहाँ पे दो लोगों का जो है रेफरेंस देना है विद फ़ोन नंबर। इन्हें जो है इसरो या एस डी एस सी जो है फ़ोन करके पूछ सकता है। अब who knows about your professional competence, तो आप अपने टीचर एंड प्रिंसिपल दो लोगों का यहाँ पे नाम दे सकते हैं, या कोई दो टीचर्स हों जो आपको जानते हों तो उनका आप नाम दे सकते हैं। नेम देना, उनका एड्रेस देना, उनका फ़ोन नंबर देना है। नीचे फिर से नेम देना, एड्रेस देना है, फ़ोन नंबर देना है। ऐसे व्यक्ति का नाम दीजिएगा यहाँ पे जिनके पास अगर फ़ोन आए एंड आपके बारे में पूछा जाए तो वो बता सकें, ऐसा ना हो वो इग्नोर कर दें नहीं हम उन्हें नहीं जानते या आपके बारे में गलत गलत बोल दें, तो ये चीज़ मत करिएगा।
देन आपको यहाँ पे डेट डालनी, यहाँ पे प्लेस डालना है, यहाँ अपना सिग्नेचर करना है। सिग्नेचर को रनिंग हैंड में कीजिएगा, कैपिटल लेटर में मत लिखिएगा, ठीक है। जो भी आपका सिग्नेचर हो, हमेशा सिग्नेचर जो होता है रनिंग हैंड में होता है, ठीक। अब नीचे देखिए आपको अटैचमेंट क्या क्या लगाना है। टेंथ की आप मार्कशीट लगाइएगा, फोटोकॉपी। हायर सेकेंडरी स्कूल अगर ट्वेल्थ है तो उसकी मार्कशीट लगाइएगा, अगर आप ट्वेल्थ बेसिस वाला अप्लाई कर रहे हैं। आईटीआई की मार्कशीट और सर्टिफिकेट की फोटोकॉपी लगाइएगा, कंसोलिडेटेड मार्कशीट की। Diploma है तो उसका मार्कशीट और सर्टिफिकेट लगाना है, बीटेक है तो उसका मार्कशीट सर्टिफिकेट लगाना है एंड कास्ट सर्टिफिकेट लगाना है। मतलब बेसिकली टेंथ की मार्कशीट, ट्वेल्थ की मार्कशीट या आईटीआई की मार्कशीट, जो भी आप जिसके लिए अप्लाई कर रहे हो, मतलब ट्वेल्थ, आईटीआई, Diploma या बीटेक की marksheet, certificate and caste certificate, या ईडब्ल्यूएस है तो ईडब्ल्यूएस सर्टिफिकेट। इतनी चीज़ें आपको लगानी। वैसे ईडब्ल्यूएस यहाँ पे मेंशन नहीं किया गया कैटेगरी में, आप देखेंगे तो सिर्फ अनरिजर्व है, ओबीसी, एससी, एसटी है, तो ईडब्ल्यूएस मेंशन भी नहीं है, तो शायद आप अनरिजर्व में ही अप्लाई करिए। यहाँ पे ईडब्ल्यूएस में अप्लाई करने की कोई ज़रूरत नहीं है आपका, ठीक है। इसके अलावा ये सारी चीज़ें अटैच करने के बाद आपको आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको पेस्ट करना है फ़ोटो एंड आप चाहें तो साथ में एक फ़ोटो अपनी अटैच भी कर सकते हैं। यहाँ पे अपनी एक फ़ोटो चिपकाइए एंड एक फ़ोटो आप साथ में ऊपर जो है फॉर्म के साथ अटैच कर दीजिए। अब आपको क्या करना है, इस फॉर्म को आपको रजिस्टर्ड पोस्ट यानी स्पीड पोस्ट से आप इसको जो है भेज सकते हैं। कहाँ भेजना है आपको देख लीजिए, एड्रेस पूरा लिखा है, the administrative officer, review section, personnel and general administration second, technical service building, S D S C S H A R, Sriharikota, Tirupati district, Andhra Pradesh, this, ये पिन कोड है। इकतीस अक्टूबर से पहले जाना है तो आप जितनी जल्दी हो सके इसे फिल करके आप वहाँ पे सेंड कर सकते हैं। I T I, diploma, B Tech and twelfth pass out, ठीक है, चार तरह के क्वालिफिकेशंस के कैंडिडेट इस फॉर्म को फिल कर सकते हैं। उम्मीद करते हैं अब आपको फॉर्म भरने में कोई परेशानी नहीं होगी, आप आसानी से फॉर्म फिलअप कर पाएंगे। टाइम ज़्यादा नहीं है, रजिस्टर्ड पोस्ट तीन से चार दिन में वैसे पहुंच जाता है। आप लेकिन कोशिश करिए जल्दी से जल्दी बाईस से तेईस तक, क्योंकि बीच में दिवाली भी है, छुट्टियां हैं, तो फॉर्म पहुंचने में देरी हो सकती है, इसलिए जल्दी से जल्दी आप लोग फॉर्म फिलअप करके भेज दीजिए। अच्छी अप्रेंटिसशिप अगर आपको हो जाता तो आप, आपको यहाँ पे सीखने को भी अच्छा मिलेगा एंड इन फ्यूचर अगर इसरो में कभी वैकेंसी आती है तो अप्रेंटिसशिप को थोड़ा वेटेज भी दिया जा सकता है। Thank you very much.